Hello friends, welcome to the channel. My name is Monika. Friends, आज हम लोग एक पोएम करेंगे Gunga Din, जिसका नाम है poem by Rudyard Kipling, जो कि पब्लिश हुई थी 1890 में। फ्रेंड्स, पोएम देख लेते हैं। Gunga Din एक इसमें इंसान का नाम है जो कि एक बिष्टी था, वाटर कैरियर, जो कि पानी पिलाते हैं युद्ध के समय में। फ्रेंड्स, युद्ध के टाइम पे जब युद्ध छिड़ जाता है दो सेनाओं के बीच में, तो सिर्फ सोल्जर जो फ्रंट लाइन पे लड़ाई करते हैं वही इम्पोर्टेंट नहीं होते, उनके पीछे और बहुत बड़ी एक टीम काम करती है जो सोल्जर्स को बैकअप देती है। जैसे कि जो लोग खाना बनाते हैं सोल्जर्स के लिए, जब सोल्जर्स थक जाते हैं तब उनको पानी पिलाते हैं। और आर्मी में जो लोग सोल्जर्स को सेना में बॉर्डर पे जाके चीज़ें प्रोवाइड कराते हैं वो लोग भी बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं, बहुत इम्पोर्टेंस रखते हैं। ऐसा ही एक इंसान था Gunga Din. स्टोरी का जो बेस है वो इंडिया में लिया गया है और स्टोरी में जो Gunga Din है वो ब्रिटिश आर्मी की तरफ से वाटर कैरियर का काम करता था। फ्रेंड्स, ये बात उस टाइम की है जब इंडिया में अंग्रेज़ों का राज हुआ करता था और उन्होंने एम्प्लॉयमेंट दिया था एक वाटर कैरियर के रूप में Gunga Din नाम के इंसान को। वो बहुत ही ज़्यादा गरीब इंसान था और बहुत ज़्यादा बातें नहीं करता था, बहुत शांत स्वभाव का इंसान था और अपने काम को बहुत ही ज़्यादा डिटर्मिनेशन के साथ कंप्लीट करता था। बहुत ही सिंपल माइंडेड था। फर्स्ट पैराग्राफ में देखेंगे हम कि बहुत ही सिंपल माइंडेड एक वाटर कैरियर Gunga Din नाम का इंसान था जो सोल्जर की लाइफ सेव करता था। कैसे? उनको पानी पिला के। इंडिया का जो सनी डे था वहाँ पे वो इंग्लैंड को सर्व करता था और जो इंग्लिश पीपल थे वो उसे बहुत ही ज़्यादा बुरे तरीके से ट्रीट करते थे और उसे बिल्कुल भी रिस्पेक्ट से नहीं बुलाते थे। उसे वो बहुत डांट के बुलाते थे और उसे धमका के मारने पीटने की धमकी देते थे कि Gunga Din बहुत जल्दी से मेरे लिए पानी लेकर आओ, otherwise I will beat you. Gunga Din भी बड़े बहुत जल्दी जल्दी उनकी बॉटल्स को, वाटर बॉटल्स को रीफिल कर दिया करता था। एक सोल्जर अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हुए थर्ड पैराग्राफ में एक सोल्जर्स, एक सोल्जर अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हुए लिखता है कि बात उस टाइम की है जब मुझे गोली लगी। उस सोल्जर को युद्ध के टाइम पे गोली लग जाती है और किसी को भी एहसास नहीं है कि वो सोल्जर गोली लगने के बाद में कहाँ पड़ा हुआ है। उसका गला एकदम रुक रहा था, रुका हुआ था और वो प्यास से एकदम बेहाल हो चुका था। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उठ के अपने साथियों को आवाज़ लगा सके।
तभी कुछ टाइम के बाद में Gunga Din वहाँ पे आया और वो ऐसा पहला इंसान था जिसने उस सोल्जर को देखा उस बुलेट लगी हुई हालत में। उसने उस सोल्जर को उठाया, उसका सर ऊपर किया और उसे अपने वाटर बैग में से थोड़ा सा पानी पिलाया, जो कि बहुत ज़्यादा साफ़ नहीं था। वो पानी ग्रीन और स्लाइमी काई लगा हुआ था, क्योंकि हर जगह बहुत साफ़ पानी अवेलेबल नहीं है। जहाँ युद्ध छिड़ा हुआ है वहाँ हर जगह आप लोग प्योरीफायर का पानी अवेलेबल नहीं करवा सकते। युद्ध में सैनिकों को किसी भी कंडीशन में कैसा भी खाना खा के, कैसा भी पानी पी के, किसी भी कंडीशन में युद्ध को कंटिन्यू करना ज़रूरी होता है। तो जो अवेलेबल था Gunga Din के पास, उसने वही उस सोल्जर को पिलाया और सोल्जर के पर्सनल एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग वो लाइफ की बेस्ट ड्रिंक थी जो अब तक उस सोल्जर ने लाइफ में पी थी। क्योंकि फ्रेंड्स, वैल्यू चीज़ों की नहीं होती, वैल्यू सिचुएशन की होती है कि वो चीज़ आपको किस सिचुएशन में मिली है तो आप उसकी उस तरह से वैल्यू करोगे। जैसे कि आपको भूख के टाइम पे खाना मिलता है तो आप उस खाने की बहुत ज़्यादा वैल्यू करोगे, और अगर आपको भूख नहीं है फिर आपके सामने छप्पन भोग भी परोसे जाएँ तो वो भी आपको उतना अट्रैक्ट नहीं करते। तो सिचुएशन थी युद्ध की और बुलेट लगी हुई थी, गोली लगी हुई थी उस सोल्जर को, उसका गला प्यास से एकदम सूख रहा था, तो उसको वो गंदा ग्रीन वाटर भी बड़ा टेस्टी लगा। और वहाँ पे सेवा करते हुए Gunga Din की भी डेथ हो जाती है, क्योंकि वो बहुत सेफ प्लेस नहीं है। युद्ध में दोनों तरफ से गोलियाँ चल रही होती हैं, तो जो आर्मी को सेवा करते हैं, आर्मी की, जो आर्मी को चीज़ें प्रोवाइड कराते हैं, उनकी भी कैजुअल्टी हो जाती है बहुत बार। तो Gunga Din ने वहाँ पे सोल्जर से भी बढ़ के रोल प्ले किया। ये इस पूरी पोएम में दिखाया गया है कि कैसे Gunga Din को बिल्कुल डांट डपट के बुलाया जाता था, फिर भी उसने अपना कर्म, अपना काम पूरी मेहनत, लगन और ईमानदारी के साथ कंप्लीट किया और कभी भी अपनी जॉब से जी नहीं चुराया। पोएम का एनालिसिस कर लेते हैं फ्रेंड्स। ये जो बैरक रूम बैलेड्स में इस पोएम को इंक्लूड किया गया था, ये एक कलेक्शन है, ये एक, अ, पोएम कलेक्शन है Rudyard Kipling का, जिसमें उन्होंने इस पोएम को शामिल किया गया है। और जो ये लिखी गई है Gunga Din पोएम, ये एक कोंकणी डायलेक्ट में लिखी गई है। कोंकणी एक बोली का नाम है।
तो उस डायलेक्ट में ये लिखी गई है, जिसमें टॉमी फुजी वुजी और डैनी डीवर ये सारी भी इसी डायलेक्ट में लिखी गई हैं। इसमें टोटल फाइव स्टेंजाज हैं और बहुत सारे डायलॉग्स हैं, जिसमें जो कि Gunga Din और सोल्जर्स के बीच में है, जो कि मैक्सिमम में तो सोल्जर्स Gunga Din के ऊपर शाउट करते हैं, स्लैंग करते हैं, गालियाँ देते हैं और डांट डपट के Gunga Din से पानी लाने के लिए बोलते हैं। In future T S Eliot ने 1941 में जो एक कलेक्शन था a choice of Kipling's words, उसमें भी इस पोएम को शामिल किया था। तो फ्रेंड्स, ये थी Gunga Din स्टोरी, पोएम की स्टोरी और उसका एनालिसिस। ऐसी और काफ़ी स्टोरीज़ के साथ में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thank you so much.